एवेरेस्ट बेस कैंप तो एवरेस्ट के बेस कैंप तक ट्रैक करना है।
हाँ एवेरेस्ट बेस कैंप। हाँ बेस कैंप तक ट्रैक करना।
और वो शुरू कहाँ से करते हैं ट्रैक?
वो ट्रैक शुरू करते हैं मतलब बेसिकली वो काठमांडू में बुलाते हैं और फिर वहाँ पे ट्रैक स्टार्ट होता है लुकला से।
हाँ। हम्म,
तो लुकला नेपाल में एक जगह है और कभी सर्च करो तो वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एयरपोर्ट्स तो लुकला फ़र्स्ट पे आता है।
हाँ राइट।
तो ये ट्रैक था करीब चौदह पंद्रह दिन का पर इस ट्रैक में हम समझदार हो गए थे कि इतना सारा सामान लेके नहीं लेके जाना है।
हम्म।
तो उसमें सामान कम किया तो उसने बोल दिया कि आप पोर्टर लेके जाओगे तो तो ठीक है, अगर आप पोर्टर नहीं ले रहे हो तो आपको अपना स्लीपिंग बैग खुद रखना होगा। तो पहला मेरा जो बारह किलो सामान था उसको मैंने वापस से आठ किलो किया निकाल निकाल के, अब उसमें दो किलो का स्लीपिंग बैग हो गया तो फिर वो फिर से दस हो गया।
हम्म।
दस होने के बाद दो लीटर पानी की बॉटल रख दी, वो फिर बारह हो गया।
<laughs> लेना ही है लेना ही है।
क्योंकि वो तो आपको लेके चलनी ही है। फिर वापस सामान निकाला, अब उसको छः किलो किया, दो किलो का स्लीपिंग बैग और दो लीटर वाटर। उनका अब दस किलो है, अब ठीक है, अब उठा पाएंगे उसको। जैसे ही बैग पैक किया तो अब वो दोस्त आया, बोलते ये मैं खाने का सामान लेके आया हूँ, ये कौन रखेगा?
<laughs>
वो घर से चिक्की वगैरह और ये सब लाटे के लड्डू ये सब लेके आया है।
हाँ।
या वही बोलते हैं ना कि either be a tourist और ए ट्रैवलर, तो या तो वो नीचे जाना है तो आप एक बार जाके आ जाओ, हो गया ख़त्म काम।
हाँ। राइट।
पर अगर आपको थोड़ा बहुत कुछ समझ चाहिए कि पानी में बॉडी कैसे रिएक्ट करती है, क्या है, तो थोड़ा बहुत तो पढ़ना ही पड़ेगा। मतलब इंडियन ओशन में मेरे को लग बहुत कम इंसिडेंट्स हुए हैं कि शार्क वगैरह देखी है, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए क्योंकि जब आप किसी कोर्स में आगे बढ़ रहे हो तो आपको मैरीन लाइफ के बारे में पता होना चाहिए कि कौन सी फ़िश किस टाइप की हैं, मतलब वो किस हाइट पे होती हैं, अलग अलग हाइट्स पे आपको, आई मीन अलग अलग डेप्थ्स पे आपको अलग अलग टाइप की फिशेस दिखाई देंगी।
हम्म। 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 डेप्थ पे। हम्म।
और स्पेशली सबसे जो मस्त डाइव थी वो थी डीप सी डाइव, वो जाती है I think thirty metres depth तक।
हम्म।
तो उसमें क्या होता है ना, जो हमने जो बैंड पहना था वो था ग्रीन कलर का, ठीक है।
हम्म।
पानी में जैसे ही डीप जाते गए ना, वो थोड़ा थोड़ा कलर चेंज दिखना शुरू हुआ और नीचे जाके वो येलो हो गया।
हम्म।
मतलब है वो ग्रीन ही, पर होता क्या है कि लाइट ऐसे आ रही है ना तो वो आपको येलो परसीव होता है।
हाँ।
और फिर थोड़ी देर बाद जब आप जज करना शुरू करते हैं ना, ये मछली तो ऑरेंज है ही नहीं, ये दिख मेरे को ऑरेंज नहीं है पर ये तो ऑरेंज है ही नहीं, इसको ऊपर लाओगे तो इसका कलर कुछ और होगा, क्योंकि वहाँ पे लाइट इस तरह से है कि आपको कलर एक्चुअली में आइडेंटिफाई हो नहीं रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो जो बाद में जो लोगों ने बताया जिन्होंने की हुई है उनसे, कि वो अलग अलग नेल्स पे अलग अलग कलर की नेल पॉलिश लगा के जाते हैं और फिर पानी के अंदर जाके देखते हैं कि कौन सा कलर कैसा हो रहा है।
ओ।
तो मतलब it's it will be an amazing experience कि अगर कोई ऐसा करके जाता है तो।
ओ।
मैंने नहीं किया, मेरे पास तो सिर्फ एक बैंड था तो मैंने उसी से देख लिया कि हाँ कलर चेंज हो रहा है। वीज़ा आ गया उन्होंने और ऐसे प्रिंट दिया।
हम्म।
वो ऐसे करते हैं कि डेट वाइज देते हैं, इस डेट से इस डेट तक में किस किस ने ई वीज़ा के लिए अप्लाई किया है। तो उसमें बहुत सारे नाम थे, एक नाम मेरा भी था। और अब मुझे ये डर लग रहा था कि असली पेपर भी है कि नहीं है, क्या पता India वाले एयरपोर्ट पे जाऊँ Bangalore पे और वहीं से वापस भेज दें कि क्या पेपर लेके आ गए, और क्या पता यहाँ से अलाउ कर दिया और वहाँ पहुँच के वो बोल दें कि ये क्या है, तो वापस निकलो यहाँ से, <laughs> तो फिर मैं क्या करूँगा।
हम्म। हम्म।
पर फिर वही था, सुषमा स्वराज जी थी उस टाइम पे, तो उस टाइम पे ऐसे ही सोचा कि मैडम है बस हो जाएगा कुछ भी, क्या दिक्कत है।
हम्म।
सीधा ट्विटर इंस्टॉल कर लिया और एक ट्वीट टाइप कर, करके रख लिया पहले ड्राफ्ट में सेव करके कि होगा कुछ भी, मैं तो ट्वीट कर दूंगा कहीं पे भी फंसा तो सुषमा मैडम तो बचाओ, तो वो तो मतलब पक्का बचा ही लेंगी <laughs> कुछ भी हो जाए।
कि सुषमा मैम बचाओ। ठीक है यार, welcome to part two of our conversation with Shubham भाई। पार्ट वन में हमने I think skydiving cover कर लिया है पूरा, बट भाई के और भी बहुत से शौक हैं जिस पे हमें uh, चर्चा करनी है।
हम्म, हम्म। चर्चा करेंगे।
तो स्कूबा से शुरू करते हैं यार। पहले ये स्कूबा का शौक कैसे शुरू हुआ आपको, कहाँ से लगा? I think you were like from your childhood days you were into trekking. What?
Nothing, मैं सिर्फ पढ़ता था।
Okay.
<laughs>
तो कैसे शुरू हुआ Trekking और स्कूबा का शौक कहाँ से शुरू हुआ?
पढ़ाई किया, मतलब ऐसे शौक मतलब कहीं से स्टार्ट नहीं हुआ। ऐसे था कि जॉब में तीन साल हो गए थे, लोग छोटी मोटी जगह जाते हैं, ऐसे जा रहे थे, तो मुझे लगा कि यार थोड़ा सा तो कुछ करना चाहिए, तो ट्रैक देखने शुरू किए। Just out of the mind ऐसे आ गया कि ट्रैक देखना शुरू करना चाहिए।
हम्म।
देखने स्टार्ट किए, थोड़ी वेबसाइट्स पे गया, वहाँ पे देखा ईजी लेवल ट्रैक तो नहीं यार, ईजी लेवल तो मतलब बहुत छोटा हो जाएगा। फिर देखिए टफ लेवल ट्रैक ये थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे, तो मीडियम टू टफ वाले में ऐसा कोई ट्रैक देखता हूँ जो हो जाए। दो चार दोस्तों से पूछा, ये सब किया, बोले कि नहीं आठ दिन की छुट्टी नहीं ले सकते, दस दिन की छुट्टी नहीं ले सकते, ये नहीं ले सकते। और मेरा मतलब स्टार्टिंग से ऐसे ही है कि अगर कुछ करना है तो मतलब फिर दोस्तों का वेट मत करो, पूछ लो सबसे, लेकिन अगर आपको करना है तो फिर आप निकल पड़ो।
हम्म। हाँ, ये बहुत मसला होता है यार, गोवा जाना है, वो ये वही वाली बात है, गोवा जाना है गोवा जाना है, फिर जाता कोई भी नहीं है।
हाँ, और कोई जाता कोई भी नहीं। और मेरे को लगता है कि अगर आप एक बार चले जाओ ना, फिर बाद में फिर सब आपसे पूछेंगे भाई कहाँ चल रहा है, हम भी चलेंगे, भाई कहाँ चल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि मैं तो, मैंने रजिस्टर कर दिया ट्रैक में, जानता किसी को था नहीं, मैंने कहा ग्रुप में रजिस्टर कर दो, देखेंगे वहाँ जाके क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा वापस आ जाएंगे, तो ठीक है।
हम्म।
तो ऐसे करके के जी एल ट्रैक है, Kashmir ग्रेट लेक्स, वो ट्रैक मैंने रजिस्टर कर दिया और उस ट्रैक में चला गया। और फिर वही है, बहुत ओवर एस्टिमेट कर लिया अपनी कैपेबिलिटीज़ को कि मैं तो सब कर लूँगा, मैं अपना बैग भी खुद ही उठाऊंगा, पोर्टर भी नहीं रखूँगा। बैग जब वहाँ, बैग घर पे तो सामान भर लिया, जब एयरपोर्ट पे जब वे होता है चौदह किलो, तो चौदह किलो तो इतना कुछ ज़्यादा नहीं लग रहा है, ये तो उठा लेंगे अपन।
हम्म। हम्म। <laughs>
और जब ट्रैक स्टार्ट हुआ ना, आधे घंटे में पता चल गया चौदह किलो कितना होता है, क्योंकि जब आपको चढ़ना होता है ना चौदह किलो लेके, थोड़ी देर में पूरे पसीने से पूरी शर्ट गीली हो जाती है।
हम्म।
और उन्होंने पहले ही बोल दिया था कि अब पोर्टर, पोर्टर क्या होते हैं, फिक्स होते हैं, कि अगर आप पहले से रजिस्टर कर दोगे तो, तो वो ज़्यादा सामान ले लेंगे, अदरवाइज़ अब पोर्टर फिक्स हो गए, लोगों ने सामान दे रखे हैं, अब वो जो भी घोड़ा गधा जो भी है वो भी जानवर ही है, उसके ऊपर ऐसे थोड़ी आप बस बीस किलो और डाल दो।
हम्म। हम्म।
तो फिर पहले दिन तो ऐसे हो गया कि जैसे तैसे चला लिया। दूसरे दिन ऐसे लगा कि यार थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। फिर मेरा जो टेंटमेट था ऋषि, उसको बोला थोड़ा मैंने कि थोड़ा सा सामान ले लो। उसने बोला मेरा खुद का ज़्यादा है, मैं नहीं ले सकता।
<laughs>
फिर सोचा कि और पहला ट्रैक था तो इतना पता भी नहीं था, सारा सामान भर लिया। माइनस ट्वेंटी की जैकेट रख ली, जिस जिस ट्रैक में टेम्परेचर माइनस फाइव से ज़्यादा जाता नहीं है उसमें माइनस ट्वेंटी की जैकेट रख ली, वूलन ग्लव्स रख लिए, स्नो ग्लव्स रख लिए कि कहीं क्या पता बर्फ़ मिल ही जाए।
हम्म। हम्म। कहाँ पे क्या था ये ट्रैक?
ये Kashmir में,
Kashmir में कहाँ पे?
ये है सोनामार्ग के आगे।
सोनमर्ग के आगे।
हाँ, बेसिकली वहाँ से सोनमर्ग का जहाँ पे बोर्ड स्टार्ट होता है वहाँ से वो ट्रैक स्टार्ट होता है।
ओके। स्टार्ट होता है।
हाँ।
ओके, जो नदी साथ में बह रही होती है वहाँ।
हाँ, जो नदी साथ में बह रही है वहाँ से ट्रैक स्टार्ट करते हैं।
हम्म।
तो अब फिर अब उसके बाद क्या हुआ, फिर मजबूरी बन गई कि बैग उठा के चलना है। और फिर बैग उठा के चलने की में फिर अब एक दिक्कत हो गई है कि अब आप अपनी स्पीड से चलोगे, आप दूसरे के लिए वेट नहीं कर सकते,
हम्म।
क्योंकि अगर आप तेज़ चल रहे हो तो फिर आप हमेशा ही सोचेंगे मेरे पास बैग है, मैं रुकूंगा तो मैं पीछे रह जाऊंगा, इसलिए मेरे को तेज़ चलना है, मैं किसी का वेट नहीं करूँगा।
हम्म।
तो उसमें से वही था कि मैं सबसे आगे आगे ही चलता था। अगर रेस्ट लोग आधे घंटे का ले रहे हैं, मैं बीस मिनट का लेके पहले ही चल पड़ता था, क्योंकि मेरे को पता है मैं सबसे पीछे रह जाऊँगा ये पंद्रह किलो उठा के, तो मैं पहले ही चल पड़ता था।
हम्म। हाँ।
तो पर वो ट्रैक मतलब बहुत अच्छा हुआ। उस ट्रैक में थोड़े दोस्त मिले, फिर उनसे बात बात हुई। फिर हमने उसी ट्रैक में प्लान कर लिया कि नेक्स्ट ट्रैक हम ईबीसी जाएंगे, एवेरेस्ट बेस कैंप।
अच्छा।
बात हुई, प्लान हुआ, अगले साल ईबीसी कर लिया। तो वो रजिस्टर हो गया सेम उन चार लोगों के साथ ही हमने फिर वो कर लिया, वो ट्रैक कर लिया। फिर उस ट्रैक में डिसाइड हुआ कि अगली बार किलिमंजारो जाएंगे।
एवेरेस्ट बेस कैंप, तो एवरेस्ट के बेस कैंप तक ट्रैक करना है।
हाँ, एवेरेस्ट बेस कैंप, हाँ, बेस कैंप तक ट्रैक करना।
और वो शुरू कहाँ से करते हैं ट्रैक?
वो ट्रैक शुरू करते हैं, मतलब बेसिकली वो काठमांडू में बुलाते हैं और फिर वहाँ पे ट्रैक स्टार्ट होता है लुकला से।
हाँ। हम्म।
तो लुकला नेपाल में एक जगह है, और कभी सर्च करो तो वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एयरपोर्ट्स, तो लुकला फर्स्ट पे आता है।
हाँ, राइट।
तो लुकला से ट्रैक स्टार्ट होता है। उसका भी मतलब बहुत ही अल्टीमेट एयर स्ट्रिप है उसकी। तो उसकी जो एयर स्ट्रिप है, मतलब ऐसे कि एक साइड में पहाड़ है और एक साइड में खाई है, तो वो इतनी सी एयर स्ट्रिप है और उसको मतलब बढ़ा भी नहीं सकते, कहीं जगह ही नहीं है उसको कहाँ बढ़ा देंगे।
और हम्म। हम्म।
तो इसलिए उसको मतलब मोस्ट डेंजरस एयर स्ट्रिप्स में से बोला जाता है।
हम्म।
तो ये ट्रैक था करीब चौदह पंद्रह दिन का। पर इस ट्रैक में हम समझदार हो गए थे कि इतना सारा सामान लेके नहीं लेके जाना है।
हम्म।
तो उसमें सामान कम किया, तो उसने बोल दिया कि आप पोर्टर लेके जाओगे तो तो ठीक है, अगर आप पोर्टर नहीं ले रहे हो तो आपको अपना स्लीपिंग बैग खुद रखना होगा। तो पहला मेरा जो बारह किलो सामान था उसको मैंने वापस से आठ किलो किया निकाल निकाल के। अब उसमें दो किलो का स्लीपिंग बैग हो गया, तो फिर वो फिर से दस हो गया।
हम्म।
दस होने के बाद दो लीटर पानी की बॉटल रख दी, वो फिर बारह हो गया। <laughs> क्योंकि वो तो आपको लेके चलनी ही है।
लेना ही है, लेना ही है।
फिर वापस सामान निकाला, अब उसको छः किलो किया, दो किलो का स्लीपिंग बैग और दो लीटर वाटर। उनका अब दस किलो है, अब ठीक है, अब उठा पाएंगे उसको। जैसे ही बैग पैक किया तो अब वो दोस्त आया, बोलते ये मैं खाने का सामान लेके आया हूँ, ये कौन रखेगा?
<laughs>
वो घर से चिक्की वगैरह और ये सब लाटे के लड्डू ये सब लेके आया है।
हाँ।
फिर देखा ये तो फिर दो किलो और बढ़ रहा है, बारह किलो हो जाएगा। फिर उसमें से सामान निकाला, मतलब जो भी एक्स्ट्रा लग रहा था वो सब निकाल दो, कपड़े मेनली।
तो सामान निकाल क्या रहे थे? कपड़े मेनली अपने।
तो लास्ट में जब ट्रैक के लिए निकले ना, तो मेरे पास सिर्फ तीन शर्ट, चौदह दिन के ट्रैक में तीन शर्ट और दो ट्राउज़र।
हम्म।
मैंने कहा कि ठीक है अब इसी में ही करेंगे। और उसमें ऐसा होता था कि हर तीन दिन बाद एक ट्राउज़र को धो के और जैसे ट्रैक करना स्टार्ट करते थे ना, तो पीछे बैग पे ही टांग लेता था।
हम्म। ये एवेरेस्ट बेस कैंप की कहानी है।
हाँ, तो बैग पे ही टांग लेता था कि चलते चलते अपने आप ही सनलाइट में सूख जाएगा, क्योंकि जब भी जहाँ कहीं भी पहुँचते थे वहाँ तो शाम के टाइम पे पहुँचते थे और रात में कहाँ सूखेंगे, तो बैग पे ही टांग लेता था मैं तो सामान।
हम्म। हम्म। और ये किस सीज़न में किया था आपने ट्रैक?
ये किया था मैंने नवंबर में।
नवंबर।
हाँ, ठंड मतलब इतनी नहीं थी वहाँ पे उस टाइम पे।
तो ठंड तो काफ़ी हुई उस टाइम पे।
मतलब मेरे को एक बार वो ट्रैक दोबारा करना है। मैं चाहता हूँ कि अब की बार करूँ तो मैं जनवरी फरवरी में करूँ, जब वो बोलते हैं कि पूरा ठंड हो जाती है।
हम्म।
तो मतलब एक बार और करना है वो, पर फिर उसके बाद Skydiving ज्वाइन कर ली तो Trekking के लिए इतना हो नहीं पा रहा है।
अच्छा।
फिर उस ट्रैक में डिसाइड किया कि नेक्स्ट चादर ट्रैक करेंगे।
हम्म।
नहीं नहीं, उस ट्रैक में डिसाइड किया कि किलीमंजारो ट्रैक करेंगे। और उस ट्रैक में हमको एक बंदा और मिल गया यूएस का, मार्क, तो वो भी हमारे गैंग में ही ज्वाइन हो गया।
ओके।
तो बोलता है कि जब भी तुम किलीमंजारो जाओगे मुझे बताना, मैं भी ज्वाइन करूँगा। फिर उसके बाद कोविड आ गया और उसके कंटिन्यूस मेल्स कि कब प्लान कर रहे हैं, कब प्लान कर रहे हैं, कब प्लान कर रहे हैं।
हम्म।
तो फाइनली अब किलीमंजारो प्लान हो गया है। अब वो सब लोग जा रहे हैं, बस मैं आउट हूँ।
ओके।
<laughs> तो मतलब करना तो है।
ओ। तो सबसे पहले Trekking शुरू करी थी प्री कोविड ईरा में, उसके बाद Skydiving में आए, और इस बीच में स्कूबा का क्या सीन है?
हाँ, प्री कोविड में Skydiving में। स्कूबा ऐसे हुआ कि जब Skydiving कर ली तो सोचा कि अब लैंड और एयर तो हो ही गए हैं, चलो पानी में भी अब जाके देख ही लेते हैं क्या होता है।
स्कूबा बचा वाटर। हाँ।
तो उसके बाद मतलब स्कूबा ऐसे आउट ऑफ द ब्लू आया कि कर लेते हैं चलो।
हम्म।
तो उसके बाद थोड़ा स्विमिंग क्लासेस ली, सीख लिया। मतलब उसमें तो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, आपको फ्लोटिंग वगैरह आनी चाहिए, थोड़ा टेन मिनट्स की फ्लोटिंग या स्विमिंग इतनी आनी चाहिए, तो ज़्यादा स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट्स नहीं है।
हम्म। बट स्विमिंग तो मस्ट होगा ना उसके लिए, तो स्विमिंग पहले पहले से आती थी अब?
नहीं नहीं, मैंने अभी रिसेंटली ही ज्वाइन की क्लासेस, जब स्कूबा का मेरे को दिमाग में आया तो स्कूबा की क्लासेस ज्वाइन कर ली, ओ सॉरी स्विमिंग की क्लासेस ज्वाइन कर ली।
हम्म। हम्म।
मेनली उनका है फ्लोटिंग, टेन मिनट तक आप आराम से फ्लोट करने चाहिए, थोड़ी बहुत स्विमिंग कर लेने चाहिए बस।
हम्म।
उसमें ऐसा नहीं है कि आपको इतने टाइम में करना है या इतने उसमें करना है, धीरे धीरे आराम से आप कर सकते हो।
तो ये बट इतनी रिक्वायरमेंट आपको बहुत डीप सी स्कूबा डाइविंग के लिए तो नहीं चाहिए होगी ना, क्योंकि डीप सी में तो फिर आपकी ज़्यादा एक्सपर्टीज और बढ़नी चाहिए, मतलब प्रॉपर स्विमिंग आनी चाहिए।
नहीं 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 नहीं, पानी के नीचे मतलब मेनली एक तो लेग्स की एक्सरसाइज होती है, बाकी आपके पास ऑक्सीजन सिलेंडर तो है ही, तो आप सरफेस पे तो आ जाओगे।
हम्म।
मेन मेरे को लगता है जो स्कूबा डाइविंग में जो लॉसेज होते हैं वो मेरे को लगता नहीं किसी के डूबने से होती है।
हम्म।
मुझे लगता है कि उसमें होता है कि बॉडी का टेम्परेचर लॉस होने से, क्योंकि पानी में बॉडी का टेम्परेचर बहुत तेज़ी से लूज़ होता है, तो हाइपोथर्मिया से बहुत ज़्यादा केसेस होते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
तो आप ज़्यादा टाइम पानी में रह नहीं सकते हो।
ओके।
तो या तो उसके लिए आप अलग अलग टाइप के सूट्स आते हैं, ड्राई सूट्स लेना है या वो वाटर टाइट सूट्स होते हैं वो सब, तो उस गियर में जाओगे तो मे बी आप ज़्यादा टाइम तक रह सकते हो। पर जैसे जो हम लोग करते हैं बेसिक कोर्स, एडवांस कोर्स, उसमें मतलब ज़्यादातर डाइव्स एक घंटे तक की होती हैं, forty five minutes to one hour.
हम्म।
तो अंडमान में एक जगह ज्वाइन कर लिया वहाँ पे मैंने। फिर वही पहले दिन उन्होंने बेसिक बताए, थोड़ा स्विमिंग का टेस्ट लिया और दूसरे दिन से फिर डाइव स्टार्ट कर दी। और उसमें भी ऐसे हैं कि हर डाइव में आपको कुछ ना कुछ टास्क होते हैं।
ये कहाँ किया था आपने ये?
ये हैवलॉक आइलैंड पे, अंडमान।
हैवलॉक आइलैंड पे, अंडमान, ओके।
हाँ हाँ
और अंडमान में ये बंदा अगर किसी को स्कूबा सीखना है, स्कूबा डाइविंग सीखनी है, तो स्विमिंग भी वहाँ सिखा देते हैं या स्विमिंग आपको पहले से आनी चाहिए?
हाँ। नहीं नहीं, स्विमिंग आपको पहले से नहीं चाहिए।
स्विमिंग।
कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जो स्विमिंग सिखा देते हैं, कुछ बोलते हैं कि आपको नहीं स्विमिंग पहले से आनी चाहिए, आप सिर्फ हम यहाँ सिर्फ कोर्सेज कराते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
उसमें भी ऐसे है कि हर डाइव में आपको कुछ टास्क मिलते हैं कि आपको ये करना है, थोड़ा सा स्टडी करना होता है, क्वेश्चन फिल करनी होती है। तो मतलब मेरे को लगता है कि कोई भी चीज़ में अगर आपको कोर्स करना है ना तो आपको थोड़ी बहुत तो पढ़ाई करनी ही चाहिए और करनी पड़ेगी ही।
हम्म।
उसमें आपको टेस्ट देने होंगे और एक रात में पूरे मतलब पंद्रह बीस पन्ने की किताब पढ़नी होगी कि क्या क्या बेसिक्स हैं। मेरे को लगता है कि वो आपके बेटरमेंट के लिए ही है, तभी आपको पता चलेगा कि एक्चुअली में हो क्या रहा है।
हम्म।
या वही बोलते हैं ना कि either be a tourist or a traveller.
हाँ।
तो या तो वो नीचे जाना है तो आप एक बार जाके आ जाओ, हो गया ख़त्म काम।
राइट।
पर अगर आपको थोड़ा बहुत कुछ समझ चाहिए कि पानी में बॉडी कैसे रिएक्ट करती है, क्या है, तो थोड़ा बहुत तो पढ़ना ही पड़ेगा।
हम्म, मेक सेंस। तो ये आप हैवलॉक गए थे in between Covid Covid time?
हाँ। नहीं नहीं, ये मैं गया था last year।
Last year, okay.
हाँ, तो लास्ट ईयर मैंने स्विमिंग कंप्लीट मतलब स्कूबा का हो गया।
What are the specifications of the course? कितने टाइम में होता है, कितना पैसा लगता है?
मतलब बेसिक कोर्स अराउंड, बेसिक और advance I think within fifty thousand में हो जाता है। बेसिक में फाइव डाइव, बेसिक में फोर डाइव्स होती हैं और एडवांस में फाइव डाइव्स होती हैं।
ओके।
तो उसमें भी वही होता है कि पानी के अंदर नेविगेशन आना चाहिए, फ़िश आइडेंटिफिकेशन डाइव होती है, डीप सी डाइव होती है, तो उसमें भी मतलब अलग अलग कैटेगरीज हैं।
हम्म। फिश आइडेंटिफिकेशन टाइप्स, ये क्या है?
हाँ।
मतलब कौन सी फिश खाने वाली है, कौन सी फिश?
तो नहीं, कौन सी फिश आपको खा जाएगी, आप तो बाहर आके खा सकते हो <laughs> तो वो आपको अंदर ही खा जाएगी।
हाँ। शार्क कैसे आइडेंटिफाई करना है, how do you?
मेनली मतलब इंडियन ओशन में मेरे को लग बहुत कम इंसिडेंट्स हुए हैं कि शार्क वगैरह देखी है, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए क्योंकि जब आप किसी कोर्स में आगे बढ़ रहे हो तो आपको मेरीन लाइफ के बारे में पता होना चाहिए कि कौन सी फिश किस टाइप की हैं, मतलब वो किस हाइट पे होती हैं, अलग अलग हाइट्स पे आपको, आई मीन अलग अलग डेप्थ्स पे आपको अलग अलग टाइप की फिशेस दिखाई देंगी।
हम्म। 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 डेप्थ पे। हम्म।
और स्पेशली सबसे जो मस्ट डाइव थी वो थी डीप सी डाइव, वो जाती है I think thirty metres depth तक।
हम्म।
तो उसमें क्या होता है ना, जो हमने जो बैंड पहना था वो था ग्रीन कलर का, ठीक है।
हम्म।
पानी में जैसे ही डीप जाते गए ना, वो थोड़ा थोड़ा कलर चेंज दिखना शुरू हुआ और नीचे जाके वो येलो हो गया।
हम्म।
मतलब है वो ग्रीन ही, पर होता क्या है कि लाइट ऐसे आ रही है ना, तो वो आपको येलो परसीव होता है।
हाँ।
और फिर थोड़ी देर बाद जब आप जज करना शुरू करते हैं ना, ये मछली तो ऑरेंज है ही नहीं, ये दिख मेरे को ऑरेंज नहीं है पर ये तो ऑरेंज है ही नहीं, इसको ऊपर लाओगे तो इसका कलर कुछ और होगा, क्योंकि वहाँ पे लाइट इस तरह से है कि आपको कलर एक्चुअली में आइडेंटिफाई हो नहीं रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो मैंने जो एक गलती की थी, गलती क्या की थी मुझे पता नहीं था इतना, तो जो बाद में जो लोगों ने बताया जिन्होंने की हुई है उनसे, कि वो अलग अलग नेल्स पे अलग अलग कलर की नेल पॉलिश लगा के जाते हैं और फिर पानी के अंदर जाके देखते हैं कि कौन सा कलर कैसा हो रहा है।
ओ
तो मतलब it's it will be an amazing experience कि अगर कोई ऐसा करके जाता है।
ओ
तो मैंने नहीं किया, मेरे पास तो सिर्फ एक बैंड था तो मैंने उसी से देख लिया कि हाँ कलर चेंज हो रहा है।
हम्म। तो ये फिश कैसे आइडेंटिफाई कराते हैं कि
उसके लिए भी पढ़ना पड़ता है।
okay.
तो बीस टाइप की फिशेज़ हैं, हर फिशेज़ की अलग अलग कैटेगरी है, तो आप पढ़ते जाओ और थोड़ा याद करते जाओ कौन सी होती है कौन सी नहीं होती है। फिर वो आपको एक कैमरा देते हैं कि नीचे जाके आपको फिशेज़ की फ़ोटो खींचनी है, और जैसा हमको लगता है ना कि बाहर आप बहुत अच्छे प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो, नीचे जाके जब तक आप क्लिक करते हो फिश निकल के जा चुकी होती है।
What kind of cameras are are there GoPro वगैरह।
वो ये गोप्रो वगैरह ये सब देते हैं, उनके पास है। हाँ।
और अ, क्या बताते हैं भाई अगर इस तरह की फिश मिल गई है इंसान को खा सकती है तो आपका क्या वो
नहीं नहीं, ऐसे वाली फिशेस तो मे- मेरे हिसाब से तो इंडियन ओशन में तो नहीं है।
हम्म।
और वो जो पढ़ने के लिए देते हैं उसमें वो बता देते हैं कौन सी फ़िश टेरिटोरियल है। तो जैसे एक फ़िश थी, मतलब नाम तो पता नहीं है, तो वो ऐसे कि अगर आप जैसे ही उसके आसपास देखिए ना तो वो थोड़ा सा अटैकिंग मोड में आती है, वो आएगी आपके पास तेज़ी से और फिर वापस चली जाएगी।
हम्म।
ज़्यादा पास जाओगे तो हो सकता है थोड़ा सा छोटी सी बाइट भी कर ले, फिर वापस चली जाएगी वो।
हम्म। बट वो बाइट फेटल वगैरह होती है? नहीं ऐसा कुछ नहीं होता।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे कुछ नहीं, छोटा सा ऐसा लगेगा कि हाँ किसी ने कुछ चुबाया है, ऐसे लगता है।
हम्म। हम्म।
और फिशेस की फ़ोटोग्राफी तो मेरे को लगता है मतलब जैसे हम नेविगेशन इसमें नेशनल ज्योग्राफिक वगैरह में देखते हैं ना, तो ऐसे लगता है कि हाँ बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म।
वहाँ जब खुद फ़ोटो खींचते हैं ना, एक भी फ़ोटो ढंग की नहीं आती, ऐसी सारी ब्लर आएंगी, क्योंकि फ़ोटो खींचने के लिए आपको थोड़ा सा पास जाना पड़ेगा।
हम्म।
जब तक पास जाओगे बॉडी स्टेबल नहीं रहेगी और फिर भाग के जा चुकी होगी।
हम्म।
<laughs> तो वो भी मतलब बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज है।
वो भी एक आर्ट है जो टाइम के साथ आता है।
हाँ, और फिर आप फ़ोटो बाहर लाके जब देखोगे अपनी ही फ़ोटो तो खुद ही नहीं पहचान पाओगे कि ये कौन सी फ़िश है।
हम्म। अगेन हमारा पॉइंट ऑफ रेफरेंस जिंदगी ना मिलेगी दोबारा। <laughs> तो उसमें जो कटरीना कैफ जो ट्रेनर है वो इंस्ट्रक्टर है वो जो बता रही है वो कितना रियल रियल है?
हाँ। वो तो मतलब वो तो रियल है मुझे लगता है, हाँ।
वो रियल है। ओके।
क्योंकि इंस्ट्रक्टर जो होता है वो आपके साथ पूरा टाइम लेता है, पूरा बताएगा हाइट आपको कैसे एडजस्ट करनी है, ब्रीथ स्लो करना है कि नहीं करना है, आप नीचे कैसे जाओगे।
हम्म।
एक्चुअली मतलब जो टोटल फिजिक्स है ना वो वहाँ पे वैसे ही काम करती है। अगर आपने ब्रीथ इन किया है तो मतलब एयर आपके लंग्स में है, तो आप ऊपर आना शुरू हो जाओगे। जैसे ही आपने ब्रीद आउट किया है तो आप नीचे जाना शुरू हो गए। लेकिन ये आपको तब पता चलेगा जब आप बहुत स्लोली ब्रीथ कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
अगर आप तेज़ी से ब्रीथ कर रहे हो तब तक तो जब तक बायोएंसी और फ्लोटिंग काम करेगी तब तक तो आप दूसरी ब्रीथ ले चुके होगे, तो, तो आपको पता नहीं चलेगा।
हम्म।
लेकिन अगर आप धीरे धीरे ब्रीथ ले रहे हो ना, तो उसमें जो हमारा जो इंस्ट्रक्टर था वो ऐसे था कि बिल्कुल बीच में, मतलब लेवल से और सी लेवल के बीच में, बिल्कुल बीच में वो इतनी स्लोली सांस लेता था कि बिल्कुल स्टिल हो जाता था पानी में। मतलब ऐसे वो योगा पोजीशन में बैठा हुआ है बिल्कुल स्टिल।
तभी थोड़ा कहते हैं कि if you are good at meditating तो वो ब्रीदिंग टेक्निक्स अगर आपकी आपको शुरू से उस चीज़ की प्रैक्टिस है तो इट हेल्प्स।
हाँ। अच्छी है। हाँ, तो वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको आपको मतलब खुद फील होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ।
हाँ।
अदरवाइज जब स्टार्टिंग में जो हमने जंप जो डाइव्स की थी उसमें ऐसे है कि लेवल ही एडजस्ट करते रह रहे हैं, एक बार ऐसे जा रहे हैं, जब तक ब्रीद आउट किया और थोड़ा उसकी ऑक्सीजन की, जब तक हमने फील लेना शुरू किया कि ऊपर जा रहे हैं तब तक नीचे जाना शुरू हो गए, जब उसके लिए एडजस्ट करना शुरू किया तब तक ऊपर जाना शुरू हो गए।
हम्म।
<laughs> तो हम एक्चुअली ऐसे जिग जैग जिग जैग ऐसे चल रहे हैं और इंस्ट्रक्टर ऐसे चल रहा है बिल्कुल सीधे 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 सीधे, और हम उसको ऐसे करके जा रहे हैं स्टेप्स।
हाँ। तो मतलब बंदा ऐसे स्ट्रेट भी जा सकता है पानी के अंदर, उसके लिए क्या मूवमेंट करनी होती है?
हाँ। हम्म। उसके लिए मेनली लेग्स के मूवमेंट होते हैं, तो मतलब बिल्कुल ऐसे आपके मतलब स्लो और काम मूवमेंट्स होने चाहिए।
हाँ।
तो जितनी धीरे धीरे आप करोगे उतना अच्छा होगा।
हम्म।
और उसमें क्या होता है कि दूसरी एक्वेटिक लाइफ भी डिस्टर्ब नहीं होगी। तो जो आपको देखना है, तो इंस्ट्रक्टर अगर तेज़ी से पैर मारते हो जाएगा तो वो मिट्टी उड़ाएगा नीचे वाली, पीछे वाला वो कुछ नहीं दिखाई देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जितना आप कामली जाओगे उतना ही मतलब आपको भी अच्छा लगेगा और दूसरों के व्यू में भी कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आएगा। और फिर जब जो एक्चुअल जो ब्रीदिंग है ना, वो फिर फाइव या सिक्स टाइप के बाद पता चलती है कि आप कैसे ऊपर जा रहे हो, कैसे नीचे जा रहे हो। फिर जब वो आपको बोलते हैं कि आप भी ऐसे बैठो, तो जब हम बैठते हैं तो पहले तो ज़मीन में ही टच हो गए, थोड़ा सा एडजस्ट करके ऊपर आए।
जमीन में आप जैसे कह रहे हो कि जमीन में टच हो गए पैर, is that deep sea diving?
हम्म।
But but then levels are different ना, मतलब टेन टू ट्वेंटी मीटर्स पे भी आप सरफेस टच कर देते हो ओशन का, जहाँ जिस मतलब जितना भी आप जा रहे हो।
नहीं नहीं नहीं, नॉर्मल, हाँ नॉर्मल टेन टू ट्वेंटी metres पे ही कराते हैं वो। हाँ हाँ। जितना, हाँ तो ट्वेंटी मीटर्स वाली डेप्थ तक ही जाते हैं बाकी नॉर्मल टाइप्स में।
हम्म।
फिर वहाँ पे हम, फिर वो बताता है कि कैसे धीरे से ब्रीद इन करनी है, तो ब्रीद इन करके थोड़ा सा होल्ड रखो। तो जब आप पाँच सात सेकंड होल्ड करते हो ना, तब आपको धीरे धीरे फील होना शुरू होता है कि हम ऊपर आ रहे हैं।
हम्म।
तो अगर आप ग्राउंड से ही मेडिटेशन वगैरह थोड़ा सा अच्छा करके जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक्चुअली में ये फील होगा, पता चलेगा। एक्सपीरियंस का वैल्यू तभी है ना जब आप थोड़ा सा पहले से थोड़ा सा वर्क करके जाओ।
हम्म।
अगर आप ऐसे ही चले जाओगे तो फिर वही है, जाओ हाँ सांस ले ली, घूम के आ गए, हमारा तो कोर्स कंप्लीट हो गया।
हम्म।
तो अगर आपको ऐसे ही टिक ऑफ करना है तो तो ठीक है, और अगर आपको सच में एक्सपीरियंस करना है तो थोड़ा सा ग्राउंड वर्क करके जाओगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो ये वेटलेसनेस वगैरह का क्या रोल होता है ट्रेनिंग में, मतलब इसमें?
हाँ, वही वेटलेसनेस वो वैसे ही बताते हैं कि आप पानी में हो और बिल्कुल स्टिल हो, ठीक है, बिल्कुल वर्टिकल खड़े हो आप पानी में, मतलब खड़े नहीं हो, मतलब फ्लोट ही कर रहे हो और पानी आपके यहाँ तक आ रहा है,
अच्छा।
ना आप डूब रहे हो ना आप ऊपर जा रहे हो, बस आप यहाँ तक हो ऐसे। तो मतलब वेटलेस वाली कैटेगरी में आप आ गए हो। इसमें और भी एडवांस कोर्सेज होते हैं, बायो एन सी कोर्स, जिसमें मतलब ये एक्चुअली में स्पेसिफिकली इस चीज़ के लिए है। तो उसमें आपको पूरा ब्रीदिंग के ऊपर कैसे आप अपनी लीस्ट ऑक्सीजन यूज़ करो मोस्ट अमाउंट ऑफ टाइम तक, तो वो सब वो उसमें सिखाते हैं।
हम्म। ये कितने मिनट की डाइव होती है?
मतलब बेसिक और एडवांस कोर्स में around forty five minutes to one hour.
Okay, depending on आप कितना ऑक्सीजन कंज्यूम कर रहे हो।
कितना ऑक्सीजन यूज़ कर रहे हो, कितनी फास्ट कंज्यूम कर रहे हो, उस पर भी डिपेंड करता है।
हम्म।
पर जनरली मेरे को लगता है कि इस लेवल तक बेसिक कोर्स में तो मेरे को लगता है कि सब ऑलमोस्ट सेम लेवल पे होते हैं, इतना कुछ खास डिफरेंस नहीं आता। पर जैसे ही आप डेप्थ में जाना शुरू करते हो ना, तब वहाँ पे ब्रीदिंग थोड़ी हैवी हो जाती है। तब वहाँ पे पता चलता है कि कौन एक्चुअली में मेडिटेशन करता है और ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करता है, तो वहाँ पे डिफरेंस क्रिएट करना शुरू होता है।
हम्म।
बेसिक में इतना कुछ खास नहीं पता चलता।
ओके। अच्छा।
तो जो आप नॉर्मल कर रहे हो बेसिक में, मतलब लेस डेप्थ पे, तो वहाँ पे आप एक घंटे तक रह पा रहे हो। जब आप ज़्यादा डेप्थ में जा रहे हो तो वहाँ पे आपका टाइम थर्टी मिनट्स ही रह जाता है, क्योंकि वहाँ पे आपकी बॉडी ज़्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम करती है, तेज़ी से डीप ब्रेथ दोनों चालू हो जाती है, स्पीड भी फास्ट हो जाती है और आ, मतलब डीप ब्रेथ भी बहुत फास्ट हो जाती है।
हम्म। ज़्यादा डिफिकल्ट क्या है, स्काई डाइव और स्कूबा डाइव सीखने में और करने में, दोनों?
सीखने में तो मुझे लगता है कि स्कूबा डाइव थोड़ा, Skydiving में क्या है कि आपने जंप कर दिया उसके बाद वो एक्सपीरियंस स्टार्ट हो चुका है।
मुश्किल है। हम्म।
स्कूबा डाइविंग में अगर आपको चीज़ें फील करनी है ना, तो वो बहुत, मतलब आपको अपने मूवमेंट्स ऑलमोस्ट ज़ीरो करने होंगे, तब आपको वो फील आनी शुरू होगी। और फिर पानी में ऐसे होता है कि Skydiving में तो कोई आवाज़ आती ही नहीं है कहीं से भी, कोई भी चिल्ला रहा हो कुछ भी कर रहा हो आपको कुछ सुनाई नहीं देगा। तो जो भी सिग्नल्स चलते हैं Skydiving में भी सब हैंड सिग्नल्स चलते हैं, सेम स्कूबा डाइविंग पर। स्कूबा डाइविंग में क्या छोटी सी भी आवाज़ ना आपको हर तरफ से पता चलेगी, कुछ भी आवाज़ आई आपको ये नहीं पता चल सकता कि वो किस डायरेक्शन से आ रही है। बोट की आवाज़ आई तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि बोट इस डायरेक्शन से आ रही है कि इस डायरेक्शन से आ रही है, बस बोट आ रही है कहीं से।
मतलब ऊपर की आवाज़ भी सुनाई दे रही है, नीचे की आवाज़ भी सुनाई दे रही है।
नीचे की भी आवाज़ सुनाई दे रही है तो, और डायरेक्शन आप पता नहीं कर सकते।
और ज़्यादा डरावना क्या है, ज़्यादा डरावना क्या है?
डरावना तो Skydiving है डेफिनेटली, स्कूबा डाइविंग इतनी डरावनी नहीं है।
स्कूबा डाइविंग डरावनी नहीं है? देखने में तो ऐसा लगता है कि यार स्कूबा, मतलब Skydiving में आप ये कह सकते हो ना कि यार कूदना डर लगता है कि कूद रहे हैं और क्या होगा वो सोच के डर लगता है, but once you done it उसके बाद तो तुम्हारे पास एक ही ऑप्शन है कि इवेंचुअली तुमको शूट ओपन करना है।
नहीं, हाँ उसमें ऐसे लगता है। हाँ। बस पैराशूट खोलना है। हाँ।
बट स्कूबा में तो देयर आर मल्टीपल फैक्टर्स ना, डूब गए, ऑक्सीजन, ये वो।
स्कूबा में भी मतलब ऐसे तो है कि मतलब मैंने देखा है दो बंदों को जो मतलब जिनको स्विमिंग मुझसे बहुत बेटर आती है और कई बार सिचुएशन में एकदम से पैनिक कर जाते हैं।
हम्म।
एकदम से कि कई बार क्या होता है कि जो मास्क होता है साइड साइड से पानी जाना शुरू हो जाता है, थोड़ा थोड़ा थोड़ा, तो पानी यहाँ तक आना शुरू होता है और एक्चुअली में आपको सिर्फ नाक से सांस नहीं लेनी है, तो आप गॉगल्स को थोड़ा सा ऊपर करो, ज़ोर से ब्रीद आउट करो, सारा पानी निकल जाएगा, वापस क्लोज कर लो।
हम्म। हम्म। मुंह से लेनी है।
तो कई बार क्या होता है कि आपने हल्की सी सांस ली नाक से गलती से और पानी चढ़ गया, तो उस टाइम पे एक आदमी एकदम से पैनिक हो जाता है कि एकदम से ऐसे होना शुरू हो जाता है कि अब क्या करो, अब क्या करो, क्या करो।
हम्म।
उस टाइम पे इंस्ट्रक्टर होता है वो तो हेल्प करता ही है, पर हाँ उसमें फैक्टर्स होते हैं, पर अगर आप वही है ना, उसमें अगर आप अपने मूवमेंट्स ज़ीरो कर लो, माइंड को बिल्कुल काम कर लो, तो वो डरावना नहीं है, उसमें आप आराम से कर सकते हो। ऑक्सीजन सिलेंडर है ही आपके पास, ज़रूरत है ही नहीं। लाइफ जैकेट जो मतलब जो जैकेट देते हैं उसमें भी एयर फील्ड होती है, तो उसमें आप डूबने से तो मर ही नहीं सकते। अगर आपको नीचे डर लग रहा है, सीधे सरफेस पे आ जाओ और एक झटके में
How do you come up, मतलब आप नीचे वेट, आप नीचे रहने के लिए how do you make sure कि वो वेट रहे?
आ, जो सिलेंडर होता है ना उसमें हवा भरी है, तो उसके हिसाब से ही उसका एक वेट है, तो वो तो आपको नीचे लेके ही जाएगा।
हम्म। हम्म।
फिर क्या होता है उसमें एक और मतलब पुश बटन होता है, उससे क्या कर सकते हो, थोड़ी सी हवा उसमें से निकाल के आपकी जो जैकेट होती है ना उसमें फिल हो जाती है।
ओके।
तो जैसे ही जैकेट में हवा फिल होती है तो आप आपको ऊपर आना शुरू कर दिया।
जैकेट में आप ऊपर जाना शुरू कर दो।
तो आपको वो एक पॉइंट आइडेंटिफाई करना है कि जहाँ पे मैं ऐसे वर्टिकली मतलब हॉरिजॉन्टली ट्रेवर्स कर सकूँ।
ओके, तो at any given point of time in scuba diving you have some air in your life jacket as well.
hmm. Life jacket also.
Okay, उसको ज़्यादा भर देंगे तो फिर आप ऊपर आना शुरू कर दोगे, वो आपको बैलेंस मेंटेन करना है।
तो ऊपर आना शुरू हो जाओगे। बैलेंस मेंटेन करना है और वो आपको कंटिन्यूसली करते जाना है, हर मेरे को लगता है एक दो मिनट पे चेक, क्योंकि आप जब सांस लेते जा रहे हो और छोड़ते जा रहे हो तो सिलेंडर में से हवा खाली होते जा रही है, तो वो लाइट होते जा रहा है, तो फिर आपको उसको फिर से एडजस्ट करना है कि मैं फिर से उसी लेवल पे रहूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो वही है, जब आप अपने मूवमेंट्स बिल्कुल ज़ीरो कर दोगे ना, बिल्कुल लाइट कर दोगे, तब आपको वो डिफरेंस दिखना शुरू होगा आराम से। वरना फिर वही होगा कि जैसे ही आपने हवा भरी ऊपर, हवा निकाली नीचे, हवा भरी ऊपर, फिर सामने वाला सीधे जा रहा है और आप बिल्कुल शार्क की तरह जा रहे हो।
हम्म। ओके, जो करना चाह रहे हो वो नहीं हो पाएगा।
हाँ वो नहीं हो पाएगा, मतलब कर तो लोगे ही, वो फेल भी नहीं करेंगे इस चीज़ को, पर मतलब ढंग से करो तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म। हम्म। और डिफिकल्ट सीखने में आपने बोला कि स्कूबा डाइविंग ही है।
हाँ स्कूबा डाइविंग है थोड़ा सा।
And how much time does it take जहाँ पे हैवलॉक में आपने किया, टाइम एंड मनी?
नहीं उसमें ऐसा टाइमिंग का तो ऐसे कुछ नहीं है, बताया था कि बेसिक कोर्स चार दिन में, एडवांस कोर्स दो दिन में, दो से तीन दिन में।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग दो दिन लेते हैं, अराउंड फिफ्टी थाउजेंड में बेसिक और एडवांस कोर्स हो जाएगा,
Okay okay okay, make sense.
और मतलब within one week time. और उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि वेदर ऐसा होना चाहिए, ये होना चाहिए।
और
एक बार हम नीचे डाइव कर रहे हैं, उसके बाद उसने इंस्ट्रक्टर ने ऊपर बोल इशारा कर दिया ऊपर जाने के लिए, ऊपर आए तो पता चला बारिश हो रही है और अब ऊपर ठंड लग रही है। <laughs> कि इससे बेटर है नीचे ही चलो थोड़ा सा।
हाँ, तो उस weather doesn't play a factor that much in scuba?
That much it doesn't play.
थोड़ा बहुत तो फर्क पड़ता ही होगा ना।
हाँ थोड़ा बहुत कि अगर बारिश हो रही है तो आपका व्यू उतना क्लियर नहीं होगा, थोड़ा जो हाँ थोड़ा डिस्टर्बेंस होगी पानी में, बस वो है, और तो ऐसे कुछ नहीं है।
हम्म। ओके, क्योंकि डिस्टरबेंस है। हम्म। और कहाँ कहाँ पे किया अभी तक आपने स्कूबा?
नहीं स्कूबा डाइविंग मैंने वो एक बार ही किया, तो उसके बाद से मतलब दोबारा नहीं किया।
हम्म। तो any plans to do it in in the future?
अभी स्कूबा डाइविंग से ज़्यादा मैं बोल रहा हूँ, पहले मुझे Trekking करना है एक बार।
हम्म।
मैं सोच रहा हूँ कोई दस पंद्रह दिन का ट्रैक देखूँ, जो मैं सोच रहा हूँ या तो किलिमंजारो में अपने दोस्तों के साथ ज्वाइन करूँ, या फिर अन्नपूर्णा बेस कैंप ज्वाइन करूँ, या अन्नपूर्णा सर्किट नेपाल में।
हम्म। हम्म।
तो इनमें से ही कुछ देखूँगा मैं।
एवेरेस्ट बेस कैंप में जब आप गए थे तो वहाँ के एक्सपीरियंस के बारे में थोड़ा बताओ।
कितने कितने दिन लगे और any challenges that you face there and if somebody is interested what what is the best optimum way to approach the
तो एवेरेस्ट बेस कैंप का ऐसे है कि जैसे जैसे हाइट इंक्रीज़ होनी शुरू होती है ना तो बॉडी एडजस्ट होगी कि नहीं होगी ये आपको पता नहीं होता है।
हम्म
तो उसके लिए आपको एक्चुअली ग्राउंड पे बहुत फिजिकल वर्कआउट करना पड़ेगा।
हम्म
और जो इंडियन कंपनीज़ हैं वो आपको डायरेक्टली ऐसे अलाउ नहीं करती हैं कि आप एवेरेस्ट बेस कैंप चले जाओ। तो पहले जैसे Kashmir ग्रेट लेक्स ट्रैक किया था, वो उसकी हाइट थी सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
ये इंडियन कंपनी है जो करवाती है Kashmir वाला।
हाँ हाँ, तो seventeen thousand oh sorry thirteen thousand five hundred feet की हाइट पे है।
हम्म
तो फिर आपको कोई फिफ्टीन थाउजेंड फीट का ट्रैक करना पड़ेगा, फिर एक सिक्सटीन थाउजेंड फीट का ट्रैक करना पड़ेगा, और फिर उसके बाद आप एवेरेस्ट बेस कैंप जा सकते हो।
हम्म
तो ऐसे नहीं है कि आपने कुछ ट्रैक किया नहीं, डायरेक्ट एवेरेस्ट बेस कैंप चले जाओ। मतलब कंपनी को तो मेरे को लगता है कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं, पर प्रॉब्लम आपको है कि आप वहाँ जाके एक्लेमेटाइज नहीं कर पाए तो वो आपकी प्रॉब्लम है। मैंने एवेरेस्ट बेस कैंप में ऐसे मतलब लोग देखे हैं कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, एक टेंट पॉइंट से दूसरे टेंट पॉइंट तक हम पहुँच रहे हैं सुबह आठ बजे स्टार्ट करके शाम के तीन बजे, चार बजे, और वो आठ बजे स्टार्ट करके ग्यारह बजे पहुँच गए हैं, दौड़ते हुए जा रहे हैं ऐसे लोग,
हम्म ओके।
और चार दिन बाद उनको हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू करना पड़ा।
हम्म
तो टाइम भी बहुत ज़रूरी है। उसमें जो उन्होंने जो ट्रैक का प्लान बनाया है कि भाई फोर्टीन डेज़ में ट्रैक करेंगे, धीरे धीरे हाइट गेन करेंगे, तो वो कुछ सोच समझ के बनाया है। ऐसे नहीं है कि आप यहाँ से चलना शुरू करो कि यार बीस किलोमीटर तो एक दिन में चढ़ जाएंगे, बीस किलोमीटर इतनी कोई बड़ी बात नहीं है कि अगर आप सुबह आठ बजे शुरू करो तो शाम तक तो चढ़ ही सकते हो।
हम्म
पर बॉडी उसको एडजस्ट कर पाएगी कि नहीं, उतनी ऑक्सीजन में बॉडी के पास कैपेसिटी है कि नहीं उस हाइट पे एडजस्ट करने के लिए, तो वो चीज़ धीरे धीरे ही आती है।
हम्म
कुछ रेस्ट डेज होते हैं वहाँ उस ट्रैक में कि आप आपकी बॉडी इस हाइट पे थोड़ा लेवल अप हो जाए, एक्लिमेटाइज हो जाए।
हम्म
उस दिन पे वो एक छोटी सी एक छोटी सी हाइट कराते हैं और वापस ले आते हैं ताकि बॉडी एडजस्ट हो जाए उस एनवायरनमेंट में।
हम्म
तो अगर आप उसको ध्यान में नहीं रखोगे कि भाई हम तो चले जाएंगे ऐसे हैं, तो फिर नहीं होगा वो।
ओके। और अभी तक का सबसे डिफिकल्ट ट्रैक वही था एवेरेस्ट बेस कैंप या?
नहीं, Everest base camp long trek है, पर मैं ये कहूँगा कि डिफ़िकल्ट तो नहीं था। डिफ़िकल्ट तो हमेशा Kashmir ग्रेट लेक्स ही रहेगा।
वाई इज दैट?
उसमें एक डे आता है, नाम भूल गया मैं उसका, हाँ, Kashmir ग्रेट लेक्स में एक दिन आता है गड़सर पास करके।
हम्म
वो मतलब ऐसे है कि आप नीचे से देखोगे ऊपर की पहाड़ दिख रहा है मुझे, और वो पूरा पहाड़ चढ़ना है आपको उस दिन में। मतलब वो जो गड़सर पास वाला जो डे है ना, वो ऐसे होता है कि मतलब जान निकल जाती है उसमें लोगों की, कि मतलब नहीं चढ़ पाएंगे, चढ़ पाएंगे कि नहीं चढ़ पाएंगे। मतलब मोस्ट डिफ़िकल्ट जो मुझे अब तक लगा कि वो जो सेक्शन है ट्रैक का वो है। एवेरेस्ट बेस कैंप में ऐसे कुछ नहीं है। Everest base camp long trek है, एंड्योरेंस टेस्ट करेगा, माइंड माइंडसेट टेस्ट करेगा, पर इतना डिफ़िकल्ट नहीं है वो।
हम्म हम्म
उसमें आप थोड़ा कभी हो सकता है बोर हो जाओ कि यार चढ़ते जा रहे हैं, चढ़ते जा रहे हैं, कुछ आ ही नहीं रहा है। और एवेरेस्ट बेस कैंप क्या थोड़ा कमर्शलाइज ट्रैक है, तो आपको रास्ते में सब मिलेगा, खाने से लेके मतलब पूल चाहिए आपको, स्नूकर खेलना है, टीटी खेलना है, तो सब मिल जाएगा वहाँ पे रास्ते में।
हम्म हम्म
पर जो Kashmir वाला जो ट्रैक है उसमें ऐसा कुछ नहीं है, तो डिफ़िकल्ट तो वही है। एवेरेस्ट बेस कैंप लॉन्ग है,
हम्म।
अच्छा है, मतलब ब्यूटीफुल भी मैं कहूँगा कि जैसे ही फिफ्टीन थाउजेंड हाइट क्रॉस होती है ना, उसके बाद पहाड़ मतलब ट्रीज़ होने बंद हो जाते हैं। तो जब ट्रीज़ ही नहीं है तो आपको सिर्फ पत्थर वाले पहाड़ दिखाई देंगे और कुछ भी नहीं है फिर उसके ऊपर। घर दिखाई देंगे, पत्थर वाले पहाड़ दिखाई देंगे, बस और कुछ नहीं है व्यूज़ के हिसाब से।
हम्म।
व्यूज़ फिर आपको मतलब बेस कैंप पे जाके ही लगेगा। वहाँ पे वो आइस जमी हुई है, वहाँ से एवरेस्ट भी दिखाई देती है। काला पत्थर तक जाओगे तो वहाँ से एवरेस्ट का क्लियर व्यू आता है। कुछ लोग सनराइज़ व्यू के लिए जाते हैं वहाँ पे, तो वो वहाँ पे आएगा। और बीच के जो दो तीन दिन है ना, उसमें आपको कोई खास व्यू देखने को मिलेगा नहीं।
तो ये जब वियतनाम का सीन बना था तो इसमें क्या आ,
वियतनाम का ऐसे था कि सोचा था कि एक सोलो ट्रिप करनी चाहिए, एक फुल एक फॉरेन ट्रिप होनी चाहिए। तो वो सोच के मैंने सोचा कि कहीं तो जाना है। फिर बजट देखा कि कहाँ सबसे सस्ते में हो सकता है, तो बस Trekking तो करता ही था।
हम्म।
तो ये था कि किसी टूर ऑपरेटर के थ्रू नहीं जाना है, मैं खुद ही प्लान कर लूँगा।
हम्म।
तो फिर प्लान किया, कई जगह पोस्ट किए, देखे कोरा वगैरह पे लोगों के आंसर्स, अपनी इटिनरी पोस्ट की, पता चला लोगों से कि ये बहुत थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, ये कम हो रहा है, सात दिन में इतनी जगह ट्रैवल नहीं कर सकते हो, थोड़ा कम करो।
हम्म।
तो ऐसे करके प्लान कर लिया, टिकट्स ले ली, वीज़ा के लिए सर्च किया, एक लिस्ट हुई गूगल सर्च में, तो वहाँ से अप्लाई कर दिया।
हम्म।
ये भी नहीं पता था क्योंकि वहाँ पे ऐसी कोई गवर्नमेंट वेबसाइट नहीं है कि भाई ये गवर्नमेंट की ऑथेंटिक वेबसाइट है, आप यहाँ पे अप्लाई करो और आपको ई वीज़ा मिल जाएगा। वहाँ पे प्राइवेट ऑपरेटर्स चलाते हैं।
हम्म।
तो मैंने अप्लाई कर दिया, जो उसमें से दिखा तो थोड़ा सस्ता लग रहा है दो चार डॉलर में, मतलब दो चार डॉलर जो भी सस्ता लग रहा था उसमें अप्लाई कर दिया। वीज़ा आ गया उन्होंने और ऐसे प्रिंट दिया।
हम्म।
वो ऐसे करते हैं कि डेट वाइज देते हैं, इस डेट से इस डेट तक में किस किस ने ई वीज़ा के लिए अप्लाई किया है। तो उसमें बहुत सारे नाम थे, एक नाम मेरा भी था। और अब मुझे ये डर लग रहा था कि असली पेपर भी है कि नहीं है, क्या पता India वाले एयरपोर्ट पे जाऊं Bangalore पे और वहीं से वापस भेज दें कि क्या पेपर लेके आ गए, और क्या पता यहाँ से अलाउ कर दिया और वहाँ पहुँच के वो बोल दें कि ये क्या है, तो वापस निकलो यहाँ से, <laughs> तो फिर मैं क्या करूँगा।
हम्म। हम्म।
पर फिर वही था, सुषमा स्वराज जी थी उस टाइम पे, तो उस टाइम पे ऐसे ही सोचा कि मैडम है बस हो जाएगा कुछ भी, क्या दिक्कत है।
हम्म।
सीधा ट्विटर इंस्टॉल कर लिया और एक ट्वीट टाइप कर करके रख लिया पहले ड्राफ्ट में सेव करके कि होगा कुछ भी, मैं तो ट्वीट कर दूंगा कहीं पे भी फंसा तो सुषमा मैडम तो बचाओ, तो वो तो मतलब पक्का बचा ही लेंगी <laughs> कुछ भी हो जाए।
कि सुषमा मैम बचाओ।
और ऐसे इंसिडेंट्स भी थे जो बाकी कंट्रीज़ में हुए थे, लोगों ने मैडम को वो पूछा, तुरंत रिस्पॉन्स आया और उनको सेव कर लिया गया।
हम्म। हम्म।
तो मैं सुषमा मैडम के भरोसे वहाँ पे चला गया।
हम्म। हम्म।
तो पर उस ट्रिप में मैंने कुछ गलतियाँ की, इंश्योरेंस नहीं लिया, मेडिकल इंश्योरेंस नहीं लिया, तो ये सब चीज़ें नहीं करना चाहिए।
हम्म।
मतलब इंश्योरेंस खुद की लाइफ के लिए है, दूसरे की लाइफ के लिए नहीं है, तो वो तो लेना ही चाहिए।
हम्म राइट।
भले ही थोड़ा पैसे ज़्यादा लगते हैं उसमें, पर लाइफ के लिए है तो ले लेना चाहिए। कि वहाँ पे कल को कुछ हो गया, किसी भी फॉरेनर को कुछ होता है, कोई भी डॉक्टर टच नहीं करेगा आपको, वो बोलेगा कि इंश्योरेंस कहाँ है, तो इंश्योरेंस तो होना ही चाहिए मेरे हिसाब से तो।
मेक सेंस। हम्म। राइट
भले ही वो कंट्री मतलब क्या बोलते हैं उसको मैंडेटरी करे, मतलब भले ही कोई कंट्री मैंडेटरी करे नहीं करे, आपको ले लेना चाहिए।
राइट
जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ और यूएस में तो आई थिंक मैंडेटरी है, एशियन कंट्रीज़ में कई जगह मैंडेटरी नहीं है, तो फिर भी आपको ले लेना चाहिए।
तो बाकी इन फॉरेन कंट्रीज में क्या क्या प्लान है आपके जाने के और what are you planning to do जैसे स्पेन जाके स्काई क्योंकि भाई ये ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा हमने दो तीन बार कर लिया है अब इसमें एक ही चीज़ बचा है वो बुल वाली रेसिंग जो करते हैं वो करनी है कि नहीं करनी है या हम्म वो भी प्लान में है
नहीं नहीं। नहीं नहीं स्पेन हम्म, नहीं मतलब ऐसे प्लान में है। हाँ, वो भी प्लान में है, पर फिर वो है कि उसके लिए बजट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है कि स्पेन जाना, और फिर जाऊंगा तो वहाँ पे सिर्फ उसके लिए तो जाऊंगा नहीं, तो दस पंद्रह दिन तो रुक के आऊँगा ही कम से कम, तो फिर उसके लिए बजट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, तो उसके लिए मतलब है अभी, पर थोड़ा बाहर है है प्लान में।
हम्म हम्म। हम्म। बट है प्लान में वो करना वो भी है तो ये मुझे लग रहा है इसी मूवी से इंस्पायर हुए हो या
हाँ। नहीं, इस मूवी से ऐसा कुछ इंस्पायर नहीं है, बस वो है कि वो करना है, पर वो ऐसा कोई उसका कोई टाइम लिमिट नहीं है कि करना ही है या ऐसा कुछ है।
हम्म
वो हो जाएगा तो ठीक है, नहीं होगा तो भी ठीक है।
but whenever you do it you do it all on your own alone ऐसा नहीं है कि there is a group of friends that that go along with you
हाँ। Sometimes friends are there, मतलब ट्रैक में तो पक्का है कि वो फ्रेंड्स होते हैं, मतलब इन ट्रिप्स में वो नहीं रहते हैं।
hmm हम्म
और मुझे लगता है कि जैसे फॉरेन में हमको ऐसे लगता है न्यूज़ पढ़ के कि वहाँ पे ऐसे इंसिडेंट्स हैं, ये हैं वो हैं, पर मेरे को लगता है कि यहाँ पे भी सेम ही है, तो इतना डरने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे मैं रशिया गया तो रशिया में मैंने कोई सिम नहीं ली, कोई इंटरनेट नहीं था, और मैं पहुँच गया वहाँ पे और वहाँ पे घूम रहा हूँ
बिना सिम बिना इंटरनेट के
बिना सिम बिना इंटरनेट, और वॉक करते हुए पूरा मॉस्को घूम लिया। जब भी इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती थी किसी को थोड़ा सा पूछ लेता था, उसको बोलता था भाई थोड़ा हॉटस्पॉट ऑन कर दे <laughs> मेरे को एक मैसेज करना है, तो लोग हेल्पफुल होते हैं।
हम्म
हॉटस्पॉट ऑन कर दिया मैंने, कनेक्ट कर लिया, मैप डाउनलोड कर लिया, कहाँ जाना है क्या करना है, उसको थैंक यू बोला। साथ में अगर कुछ शॉप वॉप है तो साथ में कॉफ़ी पी ली, कोल्ड ड्रिंक पी ली, बात कर ली और वहाँ से फिर वापस।
हम्म।
तो लोग बहुत हेल्पफुल होते हैं मेरे हिसाब से तो, मतलब नॉर्मल लोग भी, लोग तो हेल्पफुल होते हैं, पर आपको भी थोड़ा अवेयरनेस तो होनी चाहिए।
तो आ, हम्म।
ऐसा नहीं कि किसी पे भी जा के पूछ रहे हो या कोई कोई बोल रहा है कि यहाँ चलो तो आप चले गए हो, तो वो तो आपका अपने ऊपर रिस्क है।
हम्म बट रशिया में you travelled in and around Moscow only mainly right क्योंकि आपका Skydiving वाला भी जो इंस्टीट्यूट था वो वहीं के पास था
हाँ, in and around Moscow. हाँ। हाँ, तो Skydiving करने के बाद वही है उसमें भी कि दो दिन के लिए मैं वहाँ से आया कि सोचा चलो मॉस्को घूम लेते, जंप्स तो मिल नहीं रही हैं, और फिर वहाँ से मैसेज आता है कि आज तो मतलब बहुत ही क्लियर वेदर था, लोगों ने जंप कर लिया है, ऐसे कर लिया है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा ये दो दिन और वेस्ट हो गए। <laughs> तो पर ठीक है, उस बहाने मॉस्को घूम लिया।
Okay and what other countries that are on your bucket list और जहाँ पे आप अपने ये वाले शौक भी पूरे कर सकते हो ऐसा कुछ है क्या?
हाँ, मतलब अब मेनली वही है कि जहाँ पे Skydiving हो तो वहीं पे जाना प्रेफर करूँगा।
हम्म। हम्म
थाईलैंड भी गया था लास्ट ईयर, तो सिर्फ मैं तो मेन पर्पस Skydiving के लिए ही गया था।
हम्म।
तो वहाँ पहुँचने के बाद बीच में एक दिन का प्लान बना कि कहीं घूम आते हैं, तो मैंने तो मना कर दिया कि मैं Skydiving के लिए आया हूँ, मतलब मेन टास्क तो है जंप करना, मेरे को बी लाइसेंस चाहिए, तो मैं जब तक पूरा बी लाइसेंस नहीं हो जाएगा मैं कहीं नहीं घूमूंगा।
हम्म।
तो रोज़ सुबह उठता था, आठ बजे ड्रॉप जोन पहुँचना, दिन भर वेट करना, तीन चार जंप्स मिल जाएँ, किसी दिन बारिश हो रही है तो उस दिन जंप नहीं मिलेगी, तो ऐसे करके उसी टारगेट के हिसाब से।
हम्म।
Skydiving का आई थिंक हमको लगता है कि बहुत से ऐसे ऑप्शंस हैं जहाँ पे आप जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। स्कूबा के लिए इज अंडमान गुड और would you recommend any other place as well?
नहीं, मैं तो अंडमान ही कहूँगा।
हम्म
बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कुछ ने विशाखापट्टनम में की है, कुछ ने गोवा में की है, पर मेरे हिसाब से जितने मैंने रिव्यूज़ पढ़े ये सब अंडमान इज़ द बेस्ट कि वहाँ पे एक्चुअली में अगर आपको कुछ मरीन लाइफ देखनी है, फिशेस देखनी है, तो वो आपको वहीं पे ही बेस्ट मिलेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा वो अ, चादर ट्रैक करी थी उस उसमें क्या हुआ था थोड़ा बताओ।
हाँ, चादर ट्रैक मतलब मेरा करने का बिल्कुल मन नहीं था।
हम्म
मैंने जब नेट पे पढ़ा कि इलेवन थाउजेंड फीट है, मैंने कहा कि eighteen thousand feet Everest base camp तो किया ही हुआ है, तो इलेवन थाउजेंड पे क्या ही टफ होगा, मतलब क्यों ही जाना है इसके लिए, इतने पैसे देना और इतना वेस्ट ट्रैक है।
हम्म
तो वो पर मेरा दोस्त था ऋषि, उसने बोला कि नहीं चादर ट्रैक चलना है, चादर ट्रैक चलना है। तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है ये चल रहे हैं तो चल ही चलते हैं।
हम्म
फिर चादर ट्रैक पहुंच गए और फिर वहाँ जाके मुझे पता चला कि मतलब अब वहाँ पहुँच के ले लेह में पहुँच के हम वही है ओवर एस्टिमेट करना है अपनी एबिलिटी एबिलिटीज़ को कि हम तो सब कुछ कर लेंगे।
हम्म
फिर वहाँ पे हमने लिया नॉन हीटेड रूम।
ओ अच्छा।
क्यों? और गए कब हैं? जनवरी में।
लेह में वो भी।
हाँ, और लिया नॉन हीटेड रूम।
हम्म
क्यों? नहीं बॉडी थोड़ा एडजस्ट हो जाएगी, अगर हीटेड रूम लेंगे ना तो क्या होगा कि बाहर आने में थोड़ी ठंडी ज़्यादा लगेगी, तो नॉन हीटेड रूम लेंगे।
हम्म
और नॉन हीटेड रूम में रात को सोने में जो हमारी हालत ख़राब हुई ना कि मतलब कहीं से भी गर्म हो ही नहीं रही है, रजाई में सो रहे हैं रजाई गर्म नहीं हो रही है, रूम तो इतना बड़ा था कि वो कहीं से गर्म हो नहीं रहा है, गेट वेट सब बंद कर दिया है।
हम्म हम्म
सुबह आप वॉशरूम नहीं जा सकते क्योंकि उसमें पानी जमा हुआ है, बाथरूम में आप घुस नहीं सकते, बाल्टी में वो एक बाल्टी गर्म पानी दे के जा रहे हैं कि जल्दी हाथ पैर धोने जो कुछ भी है कर लेना क्योंकि फिर पानी जम जाएगा।
हम्म हम्म
भाई ज़्यादा दिमाग लगा लिया कि नॉन हीटेड रूम में रहेंगे हम तो, और और भी ज़्यादा दिमाग कि हमने पैसे भी पहले ही एक साथ दे दिए, अब वो वापस थोड़ी देगा।
ओ
फिर अब नॉन हीटेड रूम में रह रहे हैं, या फिर वही है कि अब आ ही गए हैं तो अब ठीक है। फिर चादर ट्रैक स्टार्ट किया नेक्स्ट डे, उसमें भी टेम्परेचर गया था जो हमारे साथ वाला जो बता रहे थे, जो इंस्ट्रक्टर वगैरह रहता है, कि माइनस ट्वेंटी फाइव एक रात को, नेक्स्ट नाइट को माइनस थर्टी।
हम्म
उसमें भी मतलब जो हालत ख़राब होती है ना, जो मेरे को लगता है कि सबसे ज़्यादा टफेस्ट जॉब तो जो पोर्टर्स और ये सब लोग जाते हैं वो करते हैं, कि इतने नेगेटिव टेम्परेचर में पानी गर्म करके चपातियाँ बनाना, दाल बनाना, अब कैसे बना सकते हो?
ओ या
तो वो मतलब बहुत ही अमेजिंग जॉब करते हैं वहाँ पे। मतलब इतने टेम्परेचर में सबके लिए सबको गरम गरम खाना देना, खिलाना, रोज़ सुबह सबको पानी गर्म करके देना, क्योंकि आपको अपने बॉटल्स में भरना है रास्ते में ट्रैक के लिए, तो फिर कहीं पे भी रोक देना, लंच बनाना है तो ट्रैक चलते करने में कहीं पे भी जगह देखी वहाँ पे रोकी, सबको खाना खिलाना, तो वो मतलब एक रिकमेंडेबल जॉब है।
हम्म
मतलब रिकमेंडेबल बोलते हैं क्या बोलते हैं, कमेंडेबल।
हम्म कमेंडेबल। <laughs> ये अ, What is the sense of achievement do you uh, that you get from skydiving, scuba and trekking? क्या तीनों में डिफरेंस क्या लगता है आपको, और सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन क्या लगता है, like job well done once the trek is complete और स्काई डाइव और स्कूबा डाइव कंप्लीट हो गया?
नहीं, ऐसे ऐसे तो कुछ खास अचीवमेंट वाला फीलिंग तो नहीं है, क्योंकि मेरे को लगता है कि बहुत सारे लोगों ने बहुत मतलब जिसको बोलते हैं ना अमेजिंग चीज़ें की हुई हैं, तो ये तो मतलब कुछ भी नहीं है।
हम्म।
पर ऐसे लगता है कि आप हर ईयर अगर एक दो टास्क भी पकड़ो ना, तो मतलब जैसे अभी सुनने में लगता है कि Skydiving किया, स्कूबा डाइविंग किया, ये ट्रैक किया, वो ट्रैक किया, पर आज से पाँच साल पहले ऐसा नहीं था।
हम्म।
हर साल आप एक एक चीज़ थोड़ी थोड़ी चीज़ें पकड़ते जाओ, एक एक चीज़ छोटी छोटी चीज़ करते जाओ, तो over a period of time आपके पास एक एक्सपीरियंस बनता है कि आज से छः साल पहले कुछ भी नहीं था, आज मैं इन चीज़ों के बारे में बात कर पा रहा हूँ कि इसने ये किया है, वो किया है। पर लोग सेम चीज़ें नहीं देखते हैं।
हम्म।
लोग देखते हैं कि यार इसने ये कर लिया, वो कर लिया, बहुत पैसे होंगे, ऐसे होंगे, पर ऐसे है नहीं। हर चीज़ में धीरे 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 करते करते यहाँ तक पहुँचे हैं। अब मेरा एक दोस्त है, वो बोलता है Skydiving करनी है, एक जंप करनी है उसको बस, टेंडम जंप। तीन साल पहले उसने पूछा था, तो मैंने कहा कि कर ले, पच्चीस हज़ार रुपये लगेंगे, हो जाएगी जंप। यार पैसे नहीं है। मैं कहा, कोई बात नहीं, तो पाँच सौ रुपये जमा करना शुरू कर, हर महीने पाँच सौ तो जमा कर ही सकता है ना, एक साल बाद हो जाएंगे।
हम्म।
एक साल बाद उसका सेम क्वेश्चन था, यार पैसे नहीं है। मैंने कहा आज से जमा करना शुरू कर दे यार, एक साल बाद एक चीज़ तो कंप्लीट होगी। और दो साल बाद भी उसका सेम क्वेश्चन था। तो लोगों को यही लगता है कि एक साथ में सब कुछ हो जाता है, पर ऐसे नहीं होता है।
और वो बंदे ने अभी भी नहीं कराया कुछ, तो ये तो एक मेन कारण है यार, बहुत चीज़ें ऐसी रह जाती हैं।
अभी भी नहीं किया है। तो ये कि आप छोटी छोटी भी स्मॉल सेविंग्स करोगे ना, तो आप पहुंच ही जाओगे वहाँ तक।
हम्म, मेक सेंस।
और सब चीज़ें, जैसे किसी को नोबेल प्राइज़ मिलता है या भारत रत्न मिलता है, एक साल में थोड़ी मिलता है, दो साल में थोड़ी मिलता है, पाँच साल में थोड़ी मिलता है। आप थोड़ा करते जाओ, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, धीरे धीरे ही मिलेंगे।
हम्म, करेक्ट।
पर
चलो, I think it was a great conversation Shubham भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपना समय देने के लिए।
नहीं, आपका धन्यवाद, आपने मुझे बुलाया यहाँ पे और मेरे एक्सपीरियंस को जानने के लिए।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, आई थिंक आपके एक्सपीरियंस से आई एम श्योर बहुत से लोग इंस्पायर होंगे जितने भी ये वीडियो देखेंगे।
हाँ नहीं, मैं बस वही कहूँगा कि आप कुछ भी करना है, आप धीरे धीरे स्टार्ट करो, आज से ही स्टार्ट करो, और दो तीन साल चार साल बाद आप वहाँ पे पहुँच ही जाओगे।
हम्म।
जिन लोगों ने मेरे साथ Skydiving स्टार्ट की थी वो आज मुझसे बहुत आगे हैं। मेरे को उसका कोई वो नहीं है, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट दूसरे हैं, मेरे टाइम दूसरा है, मुझे कुछ और करना है धीरे धीरे। अगर मेरे को Skydiving करनी होगी तो मैं कर लूँगा वहाँ पे। तो आप दूसरों से के पीछे मत जाओ, आपको जो करना है उसके पीछे धीरे धीरे लगो, और over a period of time आपके पास बहुत सारी ऐसी चीज़ हो जाएंगी जो आप आपके चैनल पे और भी बहुत सारे लोग आएंगे और यहाँ पे बताना शुरू कर देंगे मे बी चार साल बाद।
या चलो परफेक्ट यार, thank you so much, thank you.
You welcome, thank you.